हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे class6 Chapter 8 decimals की Exercise 8.1 का क्वेश्चन नंबर 6। तो इस क्वेश्चन में आपको चेंज करना है as centimetre and using decimals, decimals का यूज करके सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। किसको? मिलीमीटर्स के। देखिए अगर आप ए भी देखोगे तो इसमें आपको मिलीमीटर्स दे रखा है। हम इसको कैसे कन्वर्ट करते हैं इसका वीडियो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अगर आपको, अगर मुझे लिंक मिलेगा तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा कमेंट बॉक्स में। ओके, उसके बाद देखिए पहली बात एक सॉल्व करते हैं, इसमें लिखा हुआ है 2 मिलीमीटर सेंटीमीटर में करना है, तो कैसे करेंगे? Because we know that ten M M, ten millimetre होता है वो 1 सेंटीमीटर के बराबर होता है। आप इसको लर्न भी कर सकते हो, ठीक है। तो 10 millimetre is equal to 1 centimetre, तो 1 मिलीमीटर कितना हो जाएगा, हम दोनों तरफ 10 से डिवाइड कर सकते हैं, ये हो जाएगा आपका 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर। तो 1 मिलीमीटर कितना हो गया, 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर। आपको कितना फाइंड आउट करना है, 2 मिलीमीटर। तो देयरफॉर 2 एम एम कितने के बराबर हो जाएगा। देखिए 2 एम एम को आप कैसे लिख सकते हो, 2 into one M M and 1 M M कितने के बराबर है, आपने अभी लिखा है 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर, तो ये लिख सकते हो आप 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर। एक बार और रिपीट कर देता हूं, आपको 2 एम एम फाइंड आउट करना है एंड 1 एम एम आपने बता दिया 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर है, तो 1 एम एम की जगह आपने पुट कर दिया 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर। 2 है ना, तो 2 इंटू 1 लिख सकते हैं हम उसको। ओके, उसके बाद तो ये कितना हो जाएगा 2 अपॉन टेन सेंटीमीटर, क्योंकि न्यूमरेटर न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई एंड डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई कुछ भी नहीं है, तो आप ऐसे 1 लिख सकते हो। तो 2 अपॉन टेन डिनोमिनेटर में 10 है, उसको हटाना है, आपको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, तो काउंट करेंगे एंड ये हो जाएगा 0.2 सेंटीमीटर। क्या काउंट करेंगे, देखिए 2 अपॉन टेन था, अगर एक होता है तो यूनिट डिजिट राइट से काउंट करते हैं, ये केवल एक ही दे रखा है तो इसमें कुछ काउंट करने का है नहीं, तो उससे पहले डेसिमल यूज कर लेंगे, तो ये हो गया 0.2। ओके, नेक्स्ट करते हैं बी पार्ट। तो इसका फर्स्ट का आंसर कितना हो गया, ए का 0.2 सेंटीमीटर। ओके, सेकंड पार्ट, जो स्टार्टिंग के स्टेप्स हैं वो सभी में सेम रहेंगे। स्टार्टिंग के स्टेप्स मींस कि बिकॉज ये भी आपका एम एम में है ना, because 10 M M millimetre is equal to 1 centimetre, therefore 1 millimetre कितना हो जाएगा, डिवाइड बाई 10 कर रहे हैं हम दोनों तरफ, 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर हो गया। आपको क्या निकालना है, 30 M M, therefore 30 M M is equal to कितने के बराबर हो जाएगा, 30 को लिख सकते हैं 30 into one M M and 1 M M कितने के बराबर है, अभी आपने लिखा है 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर। अगेन मल्टीप्लाई कर लीजिए, 30 का न्यूमरेटर से करेंगे तो उतना ही रहेगा, divide by 10 and centimetre.
इसमें आगे देखिए नीचे डिनोमिनेटर में टेन है, ऊपर थर्टी है, तो कितने के बाद अभी बात किया था हमने, एक होता है तो यूनिट प्लेस एक से राइट से काउंट करेंगे, एक डिजिट के बाद पॉइंट, तो जीरो हो गया, एंड उसके बाद पॉइंट मीन्स three point zero, three point zero centimetre इसका आंसर हो जाएगा, थ्री पॉइंट जीरो सेंटीमीटर। ओके, उसके बाद नेक्स्ट सी, तो same line, because ten M M is equal to one centimetre, therefore अभी तो आपको लर्न भी हो गया होगा, one M M is equal to one upon ten centimetre, and next step क्या होगा, therefore one one six M M is equal to, क्या करते हैं हम इसके बाद मल्टीप्लाई करते हैं वन एम एम, वन से कर लिया हमने ना, वन हंड्रेड सिक्सटीन को वन हंड्रेड सिक्सटीन इंटू वन लिख सकते हैं तो भी उतना ही आता है ना। तो अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है हमारे पास, वन एम एम है, वो किसके बराबर है, वन अपॉइंट टेन सेंटीमीटर के बराबर, तो लिख लिया। देखिए सभी हम बिल्कुल सेम स्टेप्स कर रहे हैं। तो ये कितना हो गया आपका one hundred sixteen divide by ten centimetre, that means point के बाद कितना डिजिट होना चाहिए, केवल वन, तो ये कितना हो जाएगा इलेवन पॉइंट सिक्स। देखिए हो गया ना केवल एक डिजिट। अगर आप वन पॉइंट वन सिक्स लिखोगे तो रॉन्ग हो जाएगा आपका, पॉइंट के बाद टू डिजिट्स हैं क्योंकि डिनोमिनेटर में केवल हमारे पास टेन दे रखा है, तो ये आपका कितना हो गया eleven point six centimetre. Okay, D part four centimetre and two millimetre कैसे करने वाले हैं, देखिए फोर तो ऑलरेडी सेंटीमीटर में है, हमें तो टू एम एम को चेंज करना है, तो इसको हम कैसे करेंगे, ये पहले हम सेम बताएंगे, ten M M is equal to one centimetre, therefore one M M is equal to one upon ten centimetre. Next अब क्या करना है, therefore four centimetre and two millimetre है, तो इसको प्लस में करके लिख सकते हैं प्लस टू एम एम। वो तो ऑलरेडी सेंटीमीटर में है तो उसको तो कुछ भी ब्रेक नहीं करना कि इंटू में वन सेंटीमीटर करोगे तो भी क्या लिखोगे उसकी जगह पे, क्योंकि हमें तो सेंटीमीटर में ही करना है, इसलिए केवल मिलीमीटर को ब्रेक करेंगे तो two into one and M M. इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, ये रहेगा same two into one M M की जगह क्या लिखा है, इंटू में one upon ten centimetre, good. Okay, four centimetre and next step क्या होगा, न्यूमरेटर न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं दे रखा, कोई बात नहीं मल्टीप्लाई कर लेंगे हम, वन लिख के मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो ये हो गया। तो उसके बाद four centimetre and two upon ten को कितना लिखेंगे, जीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर, दोनों को ऐड करोगे तो it will become four point two centimetre. ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंट है लेकिन इजी है, क्योंकि आपने टू एक स्टेप और कर सकते थे। देखिए हमने टू एम एम को सबसे पहले पार्ट में बनाया ना, चेंज किया ना, कितना जीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर आया था, तो हमने यही पूरा लिखा है जो सिक्स का ए है, देखिए पूरा वही चल रहा है, बस उसमें हमने फोर एक्स्ट्रा ऐड कर दिया तो हमारे पास फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर हो गया।
ओके, सिक्स में टोटल एफ दे रखे हैं, तो ई एंड एफ दो पार्ट्स और रहते हैं आपके, एक और कर लेते हैं। 162 mm, ये तो अब तो दोनों पार्ट्स बहुत इजी बचे हैं हमारे पास। 10 mm कितने cm के बराबर, 1 cm के बराबर। ओके, 1 mm कितने cm के बराबर हो जाएगा, डिवाइड बाय 10 कर लिया, वेरी गुड। ओके, देयरफॉर उसके बाद क्या लिखना है हमें, 162 mm, ये किसके इक्वल हो जाएगा, देखिए इस क्या करते हैं हम नेक्स्ट स्टेप, इनटू में 1 mm। ओके, 1 mm कितने के बराबर दे रखा है आपको, जो आपने फाइंड आउट किया है, that is one upon ten centimetre. Next step numerator, numerator का मल्टीप्लाई 162 को 1 से करोगे तो वो सेम रहेगा, एंड डिनोमिनेटर में कुछ है ही नहीं, वही मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि 1 लिख सकते हैं हम, एंड सेंटीमीटर। इसके बाद तो आपको जस्ट पॉइंट लगाना है, एंड राइट हैंड साइड से काउंट करेंगे कितने डिजिट के बाद, 1 डिजिट के बाद, तो कितना हो जाएगा 16.2। राइट से करना है अपना, लेफ्ट से मत करना, नहीं तो 1.62 लिखोगे अगेन सेम गलत हो जाएगा, है ना। तो सेम देखिए, सेम कॉपी पेस्ट बिल्कुल, 10 mm is equal to 1 C M, 1 M M is equal to 1 upon ten C M, therefore 83 M M is equal to 83 into 1 millimetre, M M millimetre है, एंड 83 इंटू 1 एम एम कितना है, अभी देखिए ऊपर लिखा है हमने 1 M M is equal to 1 upon ten C M, तो ये हो जाएगा 1 upon ten C M. Numerator, numerator का मल्टीप्लाई 83 इंटू 1 एंड डिनोमिनेटर में 10 है, इज इक्वल टू सेम रहेगा, पॉइंट लगाना है तो ये हो जाएगा 8.3 सी एम। कैसे किया, पॉइंट के बाद एक डिजिट होना चाहिए, क्यों, क्योंकि डिनोमिनेटर में 10 है, 100 होता तो पॉइंट के बाद 2 डिजिट, जब 0.83 हो जाता। क्वेश्चन आने वाले हम करेंगे उनको नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.